नमो नमः प्रिय छात्राः, अद्य वयं सङ्कल्पः सिद्धिदायकः इत्यस्य पाठस्य प्रथमद्वितीय प्रश्नयोः अभ्यासं करिष्यामः। बच्चों, आज हम संकल्पः सिद्धिदायकः अर्थात संकल्प सिद्धि प्रदान करने वाला होता है, इस पाठ के प्रथम एवं द्वितीय प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। प्रथम प्रश्न है, उच्चारणम कुरुत, उच्चारण करो। लेकिन आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे भी इन शब्दों को, केवल उच्चारण ही नहीं करेंगे, इसलिए आप प्रश्न लिखेंगे उच्चारणम कृत्वा लिखत, अर्थात उच्चारण करके लिखो। जैसा कि आपको क्लास सिक्स में करवाया जाता था ये प्रश्न, उसी प्रकार से लिखेंगे उच्चारणम कृत्वा लिखत। अब उच्चारण करेंगे अभवत्, न्यवेदयत्, तपति, वदति स्म, वदति, गच्छति स्म, अकथयत्, अपूजयत्, प्राविशत्, वसति स्म, चरति स्म, अकरोत्, अगच्छत्, स्वपिति, अवदत्, रक्षति स्म, करोति स्म, पठति स्म। इन शब्दों को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। अब अगला प्रश्न है, उदाहरणम अनुसृत्य रिक्त स्थानानि पूरयत, अर्थात उदाहरण के अनुसार रिक्त स्थान भरो। अब उदाहरण कौन सा है? वसति स्म, वसता स्म, वसंती स्म, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। अब वस माने होता है रहना, और लट लकार में इसके रूप चलते हैं वसति, वसता, वसंती। किंतु लट लकार का प्रयोग वर्तमान काल के लिए होता है, और हमने आपको पहले भी बताया था कि स्मा का प्रयोग भूतकाल के लिए किया जाता है। तो वर्तमान काल के रूप में जब हम स्मा का प्रयोग उसके साथ स्मा लगा देते हैं तो वो भूतकाल में परिवर्तित हो जाता है। जैसे वसति वर्तमान काल का रूप है, स्मा के साथ ये भूतकाल में परिवर्तित हो गया, वसति स्म रहता था।
उसी प्रकार पूज धातु, पूजा करना, पूजयति स्म, और द्विवचन में हो जाएगा पूजयता स्म, पूजयन्ति स्म बहुवचन में। उसी प्रकार रक्ष धातु, रक्षा करना, रक्षति स्म, रक्षतः स्म, रक्षन्ति स्म। जैसे वसंती स्म वैसे रक्षन्ति स्म। आप उदाहरण देख देख करके रूप लिखेंगे। चर धातु है, चर माने चरना, चरति स्म, चरतः स्म, चरन्ति स्म। उसी प्रकार क्री धातु है, क्री माने होता है करना, करोति स्म, कुरुतः स्म, कुर्वन्ति स्म। इसमें थोड़ा अलग प्रकार से रूप चलेंगे, करोति हो जाएगा। जैसे कुर्वन्ति है तो ये बहुवचन में कुर्वन्ति स्म तो एक वचन में हो जाएगा, करोति स्म द्विवचन में कुरुतः स्म। अब बच्चों लंग लकार के रूप लिखेंगे आप लोग, पहले समझेंगे। लंग लकार का प्रयोग भूतकाल के लिए होता है। इससे पहले आपको स्म का प्रयोग बताया, क्योंकि लट लकार के रूप के साथ यदि स्म का प्रयोग किया जाता है तो भूतकाल में परिवर्तित हो जाता है। किंतु लंग लकार का प्रयोग आपने क्लास सिक्स में भी पढ़ा है कि भूतकाल के लिए होता है लंग लकार का प्रयोग। अब यहाँ पर प्रथम पुरुष के रूप आपको भरने हैं कि प्रथम पुरुष में कैसे रूप चलते हैं। तो सबसे पहले हम उदाहरण देखेंगे। कथ धातु है, कथ माने होता है कहना, अकथयत, अकथयताम, अकथयन। उसी प्रकार इस सारे प्रथम पुरुष के ही रूप हैं। अपूजयताम ये द्विवचन में है, पूज धातु है, पूज माने पूजा करना। अपूजयन ये बहुवचन में है, तो एक वचन में आप भरेंगे अपूजयत, जैसे अकथयत वैसे अपूजयत। अरक्षत यहाँ पर दिया हुआ है एक वचन में रक्ष धातु, रक्ष माने रक्षा करना, और द्विवचन में हो जाएगा अरक्षताम और बहुवचन में अरक्षण। ये तो हुए प्रथम पुरुष के रूप। अब मध्यम रूप के, मध्यम पुरुष के रूपों का अभ्यास करेंगे। मध्यम पुरुष के उदाहरण यहाँ पर दिए हुए हैं, जैसे अवसह, अवसतम, अवसत। उसी प्रकार मध्यम पुरुष में पूज धातु के रूप कैसे चलेंगे? अपूजयतम यहाँ पर द्विवचन में दिया है, एक वचन में हो जाएगा, जैसे अवसह अपूजयः, अपूजयतम, अपूजयत।
अब चर धातु के रूप यहाँ पर दिया, यहाँ पर बहुवचन में चर धातु का रूप दिया है अचरत। उसी प्रकार एक वचन में अवसह जैसे है वैसे अचरह हो जाएगा। अचरह, अचरतम, अचरत। जैसे अवसत वैसे अचरत। उसी प्रकार उत्तम पुरुष के, अब ये सारे मध्यम पुरुष के रूप आपने भरने थे, अब उत्तम पुरुष के रूप भरेंगे। ये अभ्यास के लिए आपको दिया गया है। उदाहरण देखेंगे, अपठम, अपठाव, अपठाम। पठ धातु है, पठ माने होता है पढ़ना, और उत्तम पुरुष उत्तम पुरुष में लंग लकार में इस प्रकार से रूप चलेंगे, अपठम, अपठाव, अपठाम। अलिखम एक वचन का रूप दिया हुआ है उत्तम पुरुष का, लिख धातु है, लिख माने होता है लिखना, और इसके द्विवचन में हो जाएगा अलिखाव, अलिखाव, अलिखाम, बहुवचन में अलिखाम। उसी प्रकार यहाँ पर धातु दी है अरचयाव, रच धातु है, रच माने होता है रचना अथवा बनाना, तो इसका हो जाएगा एक वचन में अरचयम। क्या हो जाएगा बच्चों? अरचयम, अरचयाव, और बहुवचन में अरचयाम, अरचयम, अरचयाव, अरचयाम। तो बच्चों वर्ड फाइल भी आपको दी गई है, वीडियो में आप उच्चारण सुनेंगे, समझेंगे और वर्ड फाइल में वर्तनी देखेंगे कि किस प्रकार से लिखा गया है, और इन दोनों प्रश्नों को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। धन्यवाद।